नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube Channel में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, 12 फरवरी 2021 से gupt navratri आरंभ होने जा रही है, जो कि रहेगी 21 फरवरी 2021 तक। दोस्तों, gupt navratri हमारे जीवन में एक ऐसा समय है जिसमें हम अपनी कोई विशेष मनोकामना पूरी कर सकते हैं, क्योंकि ये नाम से ही स्पष्ट है कि ये gupt navratri है, इसीलिए इसे गुप्त रखा जाता है। दोस्तों, आज के वीडियो में हम ये जानेंगे कि gupt navratri में आप ऐसा क्या काम करें जिससे कि आप अपने जीवन की समस्याओं का समाधान कर सकें और अगर आपकी कोई विशेष मनोकामना है तो उसकी पूर्ति भी आप कर सकें। दोस्तों, तो चलिए दोस्तों, हम वीडियो की शुरुआत करते हैं। आप देख रहे हैं lalit jyotish samadhan. तो दोस्तों देखो, सबसे पहले करना क्या है आपको, आपको सवा मीटर, सवा मीटर एक कोरा कपड़ा लेना है लाल रंग का, ठीक है। इसमें कुछ आपको सामान बांध के रखना है। क्या सामान बांध के रखना है? एक लेना है आपको नारियल, ठीक है। घर में आपके जितने भी सदस्य हैं उतने लेने हैं आपको लौंग के जोड़े, और लेनी है आपको हरी इलायची, और इन सब पे थोड़ा-थोड़ा सिंदूर लगा के आपको अपने घर में उत्तर पूर्व दिशा में या फिर पूर्व दिशा में इसको स्थापित कर लेना है। gupt navratri में आपको करना क्या है कि जिस प्रकार आप नवरात्रि में जो पर्व पड़ता है उसमें कलश स्थापना करते हैं, उसी ठीक प्रकार से आपको एक कलश स्थापना करनी है और इसमें आपको संकल्प जरूर लेना है। देखिए दोस्तों, जीवन में जो संकल्प है उसका बहुत विशेष महत्व होता है। संकल्प से जब हम कोई पूजा करते हैं तो उसका हमको बहुत विशेष फल मिलता है दोस्तों। तो संकल्प जरूर लेना है। मैं आपको एक उदाहरण के माध्यम से समझाने का प्रयास करता हूं। मान लीजिए किसी व्यक्ति का नाम अमित है, तो उसको बोलना है मेरा नाम अमित, मेरे पिताजी का नाम ये, मैं रहने वाला यहां का हूं, आज तिथि ये है, हे माता मैं हाथ जोड़कर ये संकल्प करता हूं कि मेरी ये समस्या है, इसका समाधान करें, या मेरी ये मनोकामना है, इसकी पूर्ति हेतु मैं ये पूजा करने जा रहा हूं, इसमें मुझे सफलता प्रदान करें। इस प्रकार से आपको पूजा करनी है। पूजा रात को होगी। देखिए दोस्तों, एक चीज आपको बता दूं, जैसे कि नवरात्रि है, जैसे कि जन्माष्टमी है, जैसे कि शिवरात्रि है, इन सब की जो पूजा होती है रात में ही विशेष फलदायी होती है। तो रात में ही इन चीजों की पूजा करना हमारे लिए अच्छा रहता है। अब आपको करना क्या है, एक लकड़ी की चौकी ले लेनी है या पटरा भी बोलते हैं कुछ लोग, उस टाइप से आपको ले लेना है। फिर इस पे एक लाल कपड़ा बिछाना है, माता की फोटो स्थापित करें या आप मानसिक पूजा भी कर सकते हैं। भोग के रूप में आप माता को फल का भोग लगा सकते हैं, पेड़े का भोग लगा सकते हैं। अगर कुछ नहीं मिले आपको तो एक बताशे के ऊपर एक लौंग का जोड़ा, एक लौंग का जोड़ा यानी कि दो लौंग रख करके उसका भोग आपको लगाना है। एक तिल के तेल का या शुद्ध देसी घी का आपको माता के लिए दीपक जलाना है। अपने सीधे हाथ की तरफ एक गिलास में या लोटे में जो कि तांबे का होगा उसमें पानी भर के रख लें और प्रत्येक दिन अपने ऊपर से एक लौंग का जोड़ा और कपूर उतार के एक आ, मिट्टी के दीपक में आप जला दें। इससे अगर आपके ऊपर कोई नकारात्मक ऊर्जा है तो उसमें निश्चित तौर पर आपको रिलीफ मिलेगा ही मिलेगा। दोस्तों ये बात बहुत समझने वाली है। अब करना क्या है, आपको माता का मंत्र उठाना है, माता का प्रिय मंत्र जो कि होगा नवार्ण मंत्र। ठीक है, देखिए दोस्तों, मंत्र को आप पूर्ण रूप से मानसिक बोलेंगे, ना तो होठ हिलेंगे ना जुबान हिलेगी, पूर्ण रूप से मानसिक रहेगा। नवार्ण मंत्र है ओम ऐंग ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे, ओम ऐंग ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे। देखिए दोस्तों, यहां मैं ये बात क्लियर कर दूं कि जो नवार्ण मंत्र है ये दुर्गा सप्तशती के सिद्ध कुंजी का स्तोत्र का एक पार्ट है, एक पार्ट लिया गया है। अब करना क्या है, आपको इसी मंत्र का संकल्प करना है और सबसे पहले आप नमः शिवाय मंत्र की एक माला जरूर जाप करेंगे। कितनी माला? कम से कम एक माला जरूर करेंगे और तीन माला भी आप कर सकते हैं नमः शिवाय की। उसके बाद जब आप संकल्प लेंगे तो संकल्प में आप पहले से ही निर्धारित करके रखेंगे कि हे माता, मैं आपके नवार्ण मंत्र का जो पाठ है वो पंद्रह मिनट करूंगा, आधे घंटे करूंगा या एक घंटे करूंगा। वैसे मैं यहां आपको यह सलाह दूंगा कि कम से कम आप आधे घंटे बिना किसी माला के, बिना गिने इस मंत्र का जाप करें। लाल आसन रहेगा जिसकी जो मोटाई है कम से कम दो इंच रहेगी और सर पे एक आपको लाल कपड़ा जरूर रखना है। ठीक है, और उसके बाद आप इस मंत्र का आरंभ करेंगे करना। करना क्या है, आपको नमः शिवाय मंत्र पढ़ लिया आपने, फिर नवार्ण मंत्र पढ़ लिया। उसके बाद जो माता का, माता की आरती है, अंबे तू है जगदम्बे काली, इस प्रकार से बोलते हुए आपको ये आरती पढ़नी है। और उसके बाद आपको अपनी ये पूजा पूर्ण रूप से माता को समर्पित करनी है कि हे माँ, मेरे जो भी मंत्र जाप हैं मैं आपके चरणों में रखता हूं या रखती हूं, इसको आप ग्रहण कीजिए। और जो भी मेरी मनोकामना है या जो भी मेरी इच्छा है या जो भी आपके घर में समस्या चली आ रही है उसे पूर्ण करने में मेरी मदद करिए, मेरी हेल्प करिए, मुझे जीवन में सही रास्ता दिखाइए। इस प्रकार से आपको माता को बोलना है। तो दोस्तों, आज हमने बात करी gupt navratri के बारे में कि किस प्रकार से आप अपनी समस्या का समाधान कर सकते हैं या अपनी कोई मनोकामना पूर्ण कर सकते हैं। एक छोटा सा आपको विधान दिया, इसे आजमा कर देखिए, निश्चित तौर पर आपको फायदा मिलेगा ही मिलेगा। दोस्तों, अगर आप हमारे Channel lalit jyotish samadhan पर पहली बार आए हैं तो Channel को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली जानकारियां आपको सबसे पहले मिल सके दोस्तों। और साथ में एक बेल का बटन है, इसे प्रेस कर लीजिए ताकि नोटिफिकेशन भी आपको मिल सके। दोस्तों, इस वीडियो को अपने दोस्तों और रिश्तेदारों तक पहुंचाइए ताकि वो इस वीडियो का लाभ उठा सकें। चलिए दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। मिलेंगे इसी तरह की कुछ दुर्लभ जानकारियों के साथ अपने अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय श्री राम।